मैं जल्दी से आपको लेकर चलती हूँ। निधि हमारी सहयोगी सिरसा से इस वक्त मौजूद है और वहां पर ये जो चौटाला परिवार है, एक के बाद एक इसके सदस्य पहुंच रहे हैं वोट डालने के लिए। निधि, और कौन कौन पहुंचा है अभी तक चौटाला परिवार से वोट डालने के लिए यहाँ पर?
बिल्कुल रोमाना, देखिए इस वक्त तस्वीरें दिखा रही हूँ रणजीत चौटाला की, जो अपनी पत्नी के साथ वोटिंग करने के लिए पहुंचे हैं। रणजीत चौटाला दुष्यंत चौटाला के दादा हैं, यानी अजय और अभय चौटाला के चाचा हैं। रानिया सीट से चुनाव लड़ रहे हैं, निर्दलीय, बीजेपी से टिकट नहीं मिला है और इस वक्त वर्तमान में विधायक है। हालांकि आपको पिछली बार बता दें रोमाना कि पिछली बार भी इन्होंने निर्दलीय चुनाव लड़ा था, जीते थे, बीजेपी को सपोर्ट किया, सरकार में मंत्री बने, लेकिन इस वक्त अपनी पत्नी के साथ वोटिंग करने के लिए पहुंचे और ये ठीक तब आए हैं जब दुष्यंत चौटाला अपने पिता के साथ यहाँ से वोटिंग करके निकले हैं। तो कहीं ना कहीं चौटाला परिवार के सामने जो है ये जो बिल्कुल आर पार की लड़ाई है, इसमें ये देखना दिलचस्प होगा कि कौन अपनी अपनी सीटें बचा पाता है, किसके किसके लिए साख की लड़ाई है, अग्नि परीक्षा है। और रणजीत चौटाला इस वक्त अपनी पत्नी के साथ पहुंचे, हालांकि ये भी जीत का दावा कर रहे हैं। इनकी सीट पर, रानिया सीट पर आईएनएलडी वर्सेस रणजीत चौटाला है, यानी ये आर पार की लड़ाई में बीजेपी और कांग्रेस कहीं ना कहीं तीसरे नंबर के लिए लड़ाई लड़ रही है इनकी सीट से, रानिया सीट से। हालांकि रणजीत चौटाला कितना आ, क्या अपनी सीट को बचा पाते हैं और कितने बड़े मार्जिन से जीतते हैं, ये सब कुछ देखना होगा।
जी। जी।
लेकिन फिलहाल वो वोटिंग करने के लिए पहुंचे हैं अंदर और थोड़ी देर में निकलेंगे, फिर बातचीत की कोशिश होगी।
बिल्कुल, आप नजर बनाकर रखिए, जब वो बाहर निकलेंगे और मीडिया से बात करेंगे मैं दोबारा आपका रुख करूंगी।
जी।
हम जल्दी से जरा प्रवीण जी का रुख करते हैं और उन्हीं से जानते हैं। प्रवीण जी, ये रानिया का रण भीषण।
देखिए, रणजीत चौटाला की कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। रणजीत चौटाला पहले निर्दलीय जीते, उसके बाद लोकसभा में बीजेपी ने हिसार से इनको टिकट दिया और यहाँ पर विधानसभा टिकट नहीं मिला तो उसके बाद ये फिर से निर्दलीय आ गए। तो इसे भी आप मतलब तुरता फुर्ती में बोलते हैं ना हरियाणा में, तो दल बदल का एक बेहतरीन उदाहरण है रणजीत चौटाला भी।
नहीं तो रणजीत चौटाला को शिकायतें भी तो बहुत थी ना कि साहब उनको हरवा दिया हिसार में, बीजेपी के जो लोग थे उन्होंने समर्थन ही नहीं किया और यही वो नाराजगी, फिर टिकट भी नहीं दिया विधानसभा में उस सीट से जहां से वो निर्दलीय जीते आदेश, तो उतरकर उन्हें निर्दलीय ही चुनाव मैदान में आना पड़ा। आदेश।
नहीं, तीन महीने पहले तक आप आपने चुनाव लड़ा लोकसभा का बीजेपी की टिकट पे, आप पाँच साल मंत्री रहे बीजेपी के समर्थन से, और अब जब टिकट नहीं मिला तो आप अब आप निर्दलीय आ गए हैं।
हम्म। हम्म।
उस उस इलाके में ना बहुत सारी सीटों पे सेटिंग डॉट कॉम हुआ। आप देखिए सिरसा, हाँ सिरसा सिरसा की सीट पे बीजेपी ने अपना कैंडिडेट विड्रॉ कर लिया, वहाँ समर्थन दे दिया अभय सिंह चौटाला ने।
सेटिंग डॉट कॉम। हाँ।
तो उसके बाद वहाँ हर सीट पे आप देखेंगे कहीं ना कहीं किसी ने विड्रॉ किया है, किसी ने समर्थन दिया है। वहाँ हर आदमी एक दूसरे से, पार्टियाँ ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, वहाँ पे व्यक्ति ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सिरसा में खास तौर पर आप देखेंगे तो उन, उसी का एक उदाहरण है रणजीत सिंह चौटाला, जो बीजेपी की टिकट पे हिसार से लड़े और उनका इस बार टिकट कटा तो इस बार वो एक आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे खड़े हो गए हैं और पिछली बार भी आज़ाद ही जीत के मंत्री बने थे।
ये ये तस्वीर देखिए ना, कितनी खूबसूरत तस्वीर है। जुलाना से उम्मीदवार हैं कांग्रेस पार्टी की विनेश फोगाट को आप देख रहे हैं, वोट डाल दिया है। वोट डालने के बाद जो और मतदाता हैं उन्हीं के साथ खड़ी हुई, स्याही लगी उंगली का निशान दिखाते हुए, और लगातार इस तरीके की तस्वीरें आ रही हैं, वीवीआईपीज की तस्वीरें आ रही हैं जो ABP NEWS पर हम आपको दिखा रहे हैं।